जय हिंद साथियों, आप सभी को नमस्कार, स्वागत है आज के सत्र पे। आप सभी को आपके अपने YouTube channel CG study zone में बहुत बहुत स्वागत है। आज है आपका सोमवार का दिन और सोमवार के दिन हम लोग करंट अफेयर की क्लासेस शुरू करते हैं। तो आज हम लोग करंट अफेयर क्लास में आपका सितंबर माह का, किसका जो सितंबर माह है उसके पूरे करंट अफेयर को यहाँ पे हम लोग कवर करेंगे। ये पहला पार्ट है, इसके बाद सेकेंड पार्ट आएगा। करंट अफेयर बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिए, इसको लाइटली मत लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। रिसेंटली आपका वन रक्षक जो एग्ज़ाम हुआ उसमें करंट अफेयर पूछे गए थे, पूछे ही जाते हैं, इसलिए करंट अफेयर इंपॉर्टेंट है। ये छत्तीसगढ़ का करंट अफेयर का क्लास है। ये वीडियो आपको रियल बता रहा हूँ, बहुत हेल्पफुल मिलेगा। यहाँ पे टोटल हम लोग 25 क्वेश्चन करेंगे, 10 मिनट में 25 क्वेश्चन करेंगे, एकदम फटाफट, टाइम नहीं लेंगे, जल्दी जल्दी करेंगे। अगर वीडियो तनिक भी आप लोगों को हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ लाइक कमेंट सब्सक्राइब कीजिए। लास्ट में आपको होमवर्क का दूंगा, वो होमवर्क का रिप्लाई जरूर करिए, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, कहीं ना कहीं एग्जाम में ये छपेगा ही, इंपॉर्टेंट लगा लीजिए इसको ट्रिपल स्टार। देश के 5 प्रदूषित राज्यों में छत्तीसगढ़ का स्थान बताइए। ये पाँच, ये पाँच नहीं होगा, प्रदूषित राज्यों में छत्तीसगढ़ का स्थान, मतलब जो छत्तीसगढ़ का स्थान है कौन से स्थान है, तो पांचवा स्थान है। आंसर हो जाएगा आपका पांचवा स्थान। याद रखिएगा कौन सा स्थान, पांचवा स्थान। अच्छा, एक जानकारी दूं, अभी रिसेंटली जस्ट एक घंटे पहले एक वीडियो डाला है मेरा, क्या आपका जो छत्तीसगढ़ व्यापम और छत्तीसगढ़ पुलिस भर्ती के लिए जो नया पैटर्न चल रहा है व्यापम का, उसके बारे में डिटेलिंग से वहाँ पे मैं आपको समझाया हूँ किस पैटर्न पे आपको एग्ज़ाम में पूछ रहा है, कैसे पूछ रहा है, उसके लिए बेस्ट बुक कैसे पढ़ें और कौन से बुक लें, ये सारी चीज़ें आपको बताया हूँ। ये वीडियो देखना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूँगा, वहाँ से आप जाके देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं तो फिर आगे चल के दिक्कत होगा, इसलिए उस चीज़ों को बहुत अच्छे से बताया हूँ, एक बार ज़रूर देखिए। सेकेंड क्वेश्चन है, सेकेंड क्वेश्चन आपका विश्व बांस दिवस कब हुआ? विश्व बांस दिवस ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। विश्व बांस दिवस किस तारीख को हुआ था, कमेंट करके ज़रूर बताइए, क्योंकि दिवस पूछ रहा है ना। तो जो केंद्रीय मंत्री थे आपके गडकरी साहब आए थे, कहाँ पे है छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक ऊंचा जो एफिल टावर की तरफ बना हुआ है, कहाँ पे आपका बेमेतरा में, बहुत इंपॉर्टेंट है। लगभग ये आपका 11 लाख बजट से बना हुआ है। बजट याद नहीं रखना, बस ये याद रखना कि विश्व बांस दिवस में आपके सबसे ऊंचे बैम्बू टावर, बांस टावर कहाँ बना है, आपका बेमेतरा मेरे गृह जिला में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जो नक्सलगढ़ में कब से कब तक बस्तर ओलंपिक का आयोजन किया जाएगा? नक्सलगढ़ में बस्तर ओलंपिक आपका 1 नवंबर से 15 नवंबर 2024 को होगा। ऑप्शन नंबर 3 इसका आंसर हो जाएगा। हाल ही में जो पिछड़ा वर्ग कल्याण आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? कल्याण आयोग, पिछड़ा वर्ग कल्याण कल्याण आयोग का अध्यक्ष आपका आर एस विश्वकर्मा जी को नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैं बताएं दस मिनट में, दस मिनट में सफिशिएंट इस क्वेश्चन कवर कर लेंगे हम लोग पच्चीस क्वेश्चन जो सितंबर का पहला पार्ट है। किस जिले में बड़े पैमाने में ड्रैगन फ्रूट, देखो एक ड्रैगन फ्रूट होता है बहुत महंगा मिलता है, ये कहाँ है? आपका बस्तर में बहुत उत्पादन किया जाता है। कहाँ पे? बस्तर में। रट लीजिए सारी चीज़ों को। छत्तीसगढ़ के कितने जिलों में फास्ट ट्रैक कोर्ट का गठन किया गया? कितने जिलों में? बाईस जिलों में फास्ट ट्रैक कोर्ट का गठन किया गया है। नेक्स्ट है आपका, चर्चा में रहा राधा प्राचीन राधा वल्लभ मंदिर किस जिले में? जो आपका राधा वल्लभ मंदिर बहुत चर्चा में है, ये कहाँ है? आपका सरगुजा जिले में है। कौन से जिले में जी? आपका सरगुजा जिले में है। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ राज्य में कितने स्कूलों स्कूलों को पीएम पीएम श्री योजना में शामिल किया गया है? इसका आंसर जरूर कोशिश करिए कि कमेंट करके इसका आंसर दीजिए। और बताऊं मैं कि लगभग अभी आपका डेढ़ महीने से मेरा यूट्यूब में एक भी वीडियो नहीं डल रहा था, कुछ प्रॉब्लम था। प्रॉब्लम ये था, जो मेरे को व्हाट्सअप किए जिनका कॉल आया उनको मैं पूरा बताया हूँ डिटेलिंग से क्या क्या समस्या है। अब आपका रेगुलर क्लास चलेगा, हर मंडे को आपका करंट अफेयर का क्लास तो होना ही होना है हर सोमवार को। कोशिश ये करेंगे हम इतिहास का क्लास और या फिर आपका विज्ञान का क्लास शुरू करें, आप लोगों के डिमांड के हिसाब से, आप लोगों की जैसे अगर राय रहेगा, जितना मैसेज रहेगा उसके हिसाब से, तो आप कमेंट करके बताइए किसका क्लास चाहिए, उसके हिसाब से आपको जरूर क्लास पढ़ाया जाएगा, और वो भी नए पैटर्न के हिसाब से, जो पैटर्न चल रहा है उसके हिसाब से। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, दो सौ तिरसठ। ठीक, नेक्स्ट है आपका छत्तीसगढ़ में जो नगरीय निकाय चुनाव दिसंबर में व त्रिस्तरीय पंचायती चुनाव कब होगा? आपका जनवरी दो हज़ार पच्चीस में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ से केंद्र में राज्य मंत्री बनने वाले, राज्य मंत्री बनने वाले छत्तीसगढ़ से जो राज्य मंत्री बने कौन? तोखन साहू। कौन से क्रम का ये पूछेगा। तोखन साहू सबको पता है, क्रम याद रखना सातवें क्रम का है। कौन से क्रम का? सातवें क्रम का। फटाफट इसलिए चल रहा हूँ ताकि आपका समय कम बचे इस चीज़ों को पढ़ने के लिए। दस मिनट में आपको पच्चीस क्वेश्चन होना चाहिए इनसफिशियंट। छत्तीसगढ़ में कितने लाख से अधिक साक्षरता केंद्र खोले गए हैं? कितने लाख से अधिक? एक लाख से अधिक साक्षरता केंद्र आपके खोले गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ के वित्त आयोग, वित्त एवं योजना मंत्री ने चौबीस और पच्चीस के बजट सत्र के दौरान घोषणा किया कि छत्तीसगढ़ को विकसित राज्य, बहुत इंपॉर्टेंट है, ट्रिपल स्टार लगा लीजिए, छत्तीसगढ़ को विकसित राज्य कब बना, कब तक बनाया जाएगा? वर्ष दो हज़ार सैंतालीस तक। शायद तक बीजेपी सरकार रहे या ना रहे, लेकिन इनका लक्ष्य है कि छत्तीसगढ़ को विकसित सरकार बनाया गया है।
ठीक है, छत्तीसगढ़ मुख्य, छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने रायगढ़ के रामलीला मैदान में, ये क्रम याद रखिए, उनचालीसवां क्रम का जो चक्रधर समारोह हुआ था, ठीक है, समारोह वो कहाँ हुआ था? आपका रायगढ़ में। कब हुआ था? सात सितंबर। डेट याद रखेंगे, लेकिन क्रम बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन से क्रम का है। ठीक है, हो सके तो ये चक्रधर समारोह के जो डिटेलिंग है उसका एक अलग से वीडियो लेके आऊँगा, पूरे उसमें पे डिटेलिंग बताऊंगा, क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। ठीक है, यहाँ पे पूछा है कि छत्तीसगढ़ राज्य शिक्षा सम्मान पुरस्कार में कितने शिक्षकों को पुरस्कार दिया जाएगा? 64 शिक्षकों को पुरस्कार दिया जाएगा विष्णुदेव साय के द्वारा। नेक्स्ट है, कब से छत्तीसगढ़ की नई औद्योगिक नीति लागू होगी? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कहीं ना कहीं एग्जाम में मिलेगा आपका। एक नवंबर 2024 से नई औद्योगिक नीति लागू होगी। ठीक है, किस वर्ष में छत्तीसगढ़िया वाणिज्यिक एवं उद्योग महासंघ की स्थापना किया गया? 2013 में किया गया था। कब किया गया था? 2013 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सत्तरवा, छत्तीसगढ़ से किसे 2023 के राष्ट्रीय हस्तशिल्प पुरस्कार के लिए चयनित किया गया है? किसे किया गया है? राष्ट्रीय हस्तशिल्प पुरस्कार के लिए आपका हीराबाई बघेल को चयनित किया गया है। किनको? हीराबाई को। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ में कब बलराम जयंती, कौन सी जयंती? बलराम जयंती किसान दिवस मनाई जाएगी 9 सितंबर को। कब बलराम जयंती किसान दिवस मनाई जाएगी? 9 सितंबर को। छत्तीसगढ़ के किस जिले के पुलिस द्वारा, किस जिले के पुलिस द्वारा खाकी किट्स नामक एक पहल शुरू की गई है शक्ति में? कौन है यहाँ पे? यहाँ के जो आपके एसपी हैं, क्या नाम है उनका जी? अंकिता शर्मा, है ना, ये ने शुरू किया है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ के किस जिले में सूक्ष्म हीरे का भंडार मिला है? कौन से जिले में आपका सूक्ष्म हीरे का भंडार मिला है? आपका जशपुर जिले में मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश में ऑपरेशन शंखनाद किस जिले में चलाया गया? बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो ऑपरेशन शंखनाद है वो कहाँ चला गया? जशपुर में। और जशपुर में चला है, कौन है वहाँ के? साय, वहाँ के निवासी हैं, इसलिए ज़्यादा फेमस हो जा रहा है। देखो, अन्नपूर्णा दाल भात केंद्र कहाँ शुरू किया गया? छत्तीसगढ़ में। अन्नपूर्णा दाल भात केंद्र आया, निःशुल्क शुरू किया गया छत्तीसगढ़ में, याद रखिए। किस राज्य को भारत सरकार द्वारा प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत, ये आप डेटा याद रखेंगे कितना है, आठ सौ छियासी, ये बस याद रखो, आठ सौ छियासी नौ सौ इकतीस आवासों की स्वीकृति मिली है। तो डेटा याद रखेंगे आठ सौ छियासी कहाँ पे? छत्तीसगढ़ में आपका जो आवास बनाने का स्वीकृति मिली है। चौबीसवां क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ के किस मंत्री ने श्रम विभाग की नई वेबसाइट श्रमेव जयते लॉन्च किया गया है? श्रमेव जयते आपका विष्णुदेव साय ने लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट है आपका, प्रदेश में बिजली खपत कितने मेगावाट है? आपका 5500 मेगावाट, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी, ठीक है। कितना मेगावाट? 5500 मेगावाट, ठीक। आपका अब होमवर्क है, दो क्वेश्चन है। प्रदेश में बिजली की खपत कितना मेगावाट है, एक। दूसरा है आपका किस वर्ष में छत्तीसगढ़िया वाणिज्यिक एवं उद्योग महासंघ की स्थापना किया गया। ये दोनों क्वेश्चन का आप आंसर कमेंट में दीजिए, इसका आंसर क्या हो जाएगा। और कोशिश मैं किया हूँ कि 10 मिनट से पहले आपका ये कितने 25 क्वेश्चन पूरे 10 मिनट से पहले आपका कवर कर दिए। ये आपका पहला पार्ट है। इसके बाद आपका सेकंड पार्ट आएगा किसका, सितंबर माह का ना, किसका, सितंबर माह का सेकंड पार्ट आएगा। करंट अफेयर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम लिंक दिया गया है, या फिर ये मेरा मोबाइल नंबर है, यहाँ पे आप व्हाट्सअप कीजिए, पीडीएफ आपको फ्री में प्रोवाइड हो जाएंगे। तो यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर तनिक भी आपको वीडियो हेल्पफुल लगा है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और कमेंट कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद साथियों, अपना ख्याल रखिए, लेकिन पढ़ते रहिए कंटिन्यू, पढ़ना जरूरी है, नहीं पढ़ोगे पीछे हो जाओगे, जिस हिसाब से पैटर्न है उस हिसाब से, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।